शॉप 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 करूँ वेल्कम बैक ओनलाइन डिज्टर मार्केटिंग कोर्स में आपका फिर से स्वागत है दोस्तों free class में मैं आपका स्वागत करता हूँ अगर जो आपने सब्सक्राइब नहीं किया आप तक चैनल को तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप सब्सक्राइब किजी ताकि आप निरंतर बेस पे इस चैनल का फायदा उठा पाएं और सबसे पहले तो मैं आपको शोरी कहना चाहूँगा sorry for the late किसी emergency के कारण कुछ हीशू होने के कारण मैं आप वीडियो लेट से अपलोड कर रहा हूँ अपलोड नहीं कर पाया था तो I am really apologize for that I am really apologize to all of you इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा तो चलिए शुरू करते हैं जैसा कि मैंने previous वीडियो में बताया था कि next जो वीडियो में रहा है का वो keyword planner से related आए का Google AdWords keyword planner से तो इस वीडियो में मैं आपको Google AdWords keyword planner के बारे में बताने जाऊँगा अगर जो आपने अब तक इस चैनल को subscribe नहीं किया है अगर जो पसंद आया तो इसको लाइक करना मत भीजिए कोई भी डाउट हो तो कमेंट करना भी मत भूलिए ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं आज स्टार्ट फ्री क्लासेज में आपको डारेक्टली कीवर्ड प्लानर Google AdWords का कीवर्ड प्लानर टूल्स है उस टूल्स पर लेके चलूंगा ताकि आपको लाइव से संदिखा पाऊं लाइव एक्जाम्पल और लाइव तरीके से समझा पाऊं कि गूगल AdWords का कीवर्ड क्या होता है और कीवर्ड प्लानर क्या होता है इसे कैसे यूज करते हैं आपको कीवर्ड प्लानर के टूल्स पर लेकर के तो यह आपका Google AdWords का कीवर्ड प्लानर टूल्स ओपन कर लिया है मैंना सबसे पहले तो मैं आपको इसके बारे में बताना चाहूंगा कीवर्ड कीसे कहते हैं तो चलिए मैं आपको Google.com पर ओपन करके यह सब यह सब कर देता हूं की कीवर्ड कीसे कहते हैं तो गूगल में आपका Google.com पर ओपन कीजिए यहां पर कोई भी चीज अगर आप आप पर अपर सुझ हैश करना चाहते हैं जाव कुई भी चीज पशेक kendien है तो यहां पर आप keyword डाल रहा है क्यां पर keyword आप डालते हैं इसको keyword होते हैं तो यही तोर्च कर आप करना कर दे किसको पर पूद हुआ Amazon हुआ Flipkart हुआ इन तिनों कंपनियों का सजेस्ट डिस्पले सजेस्टेड आपका इनका sponsored ad इस हो कर रहा है ठीक है तो इसका मतलब यह जो भी कीवर्ड आप सर्च करते हैं यहां पे जो किवर्ड लाइक सुझ या लोएस्ट प्राइस या कुछ भी कीवर्ड सर्च करते हैं कुछ भी पर्चिस करने के लिए जो कीवर्ड या जो भी टाइप करते हैं आप Google में वह ता है और यह टाइप करने के बाद से क्यों सुख कर रहा है यह भी बता देता हूं आपको गूगल एडवर्ड में इन्हों ने यह जो कीवर्ड है जो हम टाइप कर रहे हैं वह एडवर्ड लिस्ट किया है कि ताकि कोई भी विजिटर अगर जो यह रिजल्ट सर्च करें सर्च एंजन पर जाके गूगल पर जाकरके उनका एड़ दिखें एक तरह से आप बोल सकते हैं अगर जो सर्च करेंगे तो उनके पाफॉमेंस के बेस पर उनका रिजल्ट सो होगा यहां पर आपका ठीक है तो इसे इसे बोलता है आपका गूगल कीवर्ड और यह इनके जो कीवर्ड होता है यह डारेक्ली जो फ्लिपकार्ट हुआ है असे कुडू जो अमेजों हुआ अपने वेबसाइट पर जागर की यह कीवर्ड लिस्ट किया होता है इन्होंने गूगल से पर्शेस करने के बाद से बीडिंग जीतने के बाद से यह जो कीवर्ड होता है इन्होंने अपने वेबसाइट पर लिंक किया होता है ठीक है तो यह हो गया आपका कीवर्ड के बार होगा टूल्स में है टूल्स में क्लिक किजिए थूल्स में क्लिक करने के बाद से आपको लएस्ट तर्ड लास्ट का उप्शन को आएगा कीवर्ड प्लान्र अप इस पे खिलिक करेंगे हो आपका कुछ ऐसा वियू आएगा थोडा लूड़ दोहने में समय लग रहा है माफी जाओंगा दोस्तों नेट सो लोखने के करण थोड़ा सा समय लग रहा है हाँ तो दोस्तों ऐसा सो करेगा आपका पेज ठीक है कीवर्ड प्लानर टूल्स में जाकर कि जब आप कीवर्ड प्लानर्स पर क्लिक करेंगे तो आपका एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा तो देखिए आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है फाइंड न्यू कीवर्ड और यहाँ पर आप जब क्लिप करेंगे और कोई जब नहीं है कि यह जो कीवर्ड आप सर्च कर रहे है क्यावल गूगल एडवर्ड के लिए ही यूज करें आप स्यू के लिए भी यूज कर सकता है ठीक है एसेओड Applause के keyword में और एस्यो के keyword में क्या difference होता है यह भी मैं आपको बता दा हूं Edwards के लिए कोसिस कीजिए की ऐसे keyword choose कीजिए अगर जो आप advertisement डाल रा है Google पर तो आप ऐसे keyword डालें जो की हमकुार जिस पडिए क्लिक नहीं हो माल लीजी अगर कोई भी वेबसाइट बना रहें और उसका एडवर्टाइज्मेंट गूगल एडवर्ट पर दिय रहें तो आप कोशी किजिए ऐसा एडवर्टाइज्मेंट दे रहें तो उसके लिए कीवर्ड चूज किजिए कि अनेसेसरी क्लिक ना हो क्योंकि हर एक क्लिक जितना भी विजिटर अगर जो आपके एड पर क्लिक करेंगे उतना ही आपके एकाउंट से पैसे इसमें डिड़क्ट होता हैं मेरे कहने का मतलब यह है अगर जो मान लिजे आपने कोई भी अगर जो डिया हुआया तो अगर जो आपने कुछ पर्चेस्क करने के लिए उन्माल लिजे पर्चेस करने के लिए रंच ब SG डाला हुआ है सुमेक परचेस के लिए इस давोग के जाए कि रिभПрेवों एमन डर्माल की देखने लिए कोई उस-पर ख जला जाता आ है आपके ह जैसे कर जाएंगो और आपको कोई भी विजिटर आपके यहां से पर्चिस भी नहीं करेंगा तो ऐसा कीवर्ड चूज कीजिए कि जो एनसेसरी क्लिक नहीं हो एक्जेक्टली जुम आप जिस चीज के लिए आप पर डाल रहे हैं वह रिजल्ट का कीवर्ड एक रिसर्च कीज मैं यहां पर देखिए आपको डिजिटर मार्केटिंग का यह कीवर्ड टूल मैं आपको चला कर दिखा जाता हूं कैसा होता है डिजिटर मार्केटिंग का मैं यहां पर कीवर्ड डाल देता हूं यहां पर जो भी पोड़क्ट या सर्विस या जो भी कीवर्ड है आप डाल क्लिक क्या करना है आपको get ideas में जाना है ठीक है keyword के ideas के लिए get ideas में जाना है तो आप आप से आप directly get ideas कर लिए क्लिक get ideas में देखी आपकी यहाँ पर इतने सारे keywords आ रहे हैं ठीक है और यहाँ पर इनकी competition भी दिये हुए है online marketing internet marketing social media marketing ठीक है यहाँ पर ऐसे ही बहुत सारे keyword दिये हुए है अगर जो आप देखेंगे तो बहुत सारे keyword यहाँ पर आपको मिल जाएंगे जैसे दिखीए यहाँ पर जिस्टर marketing और यहाँ से कोई भी keyword अगर जो directly आप अपने group में add group में add करना चाहते हैं तो यहाँ से directly इस वाले add to plan में जाकर करके यहाँ पर क्लिक करेंगे यह आपके add group में एक list हो जाएगा keyword तो इसमें क्या-क्या सो करना है keyword क्या-क्या आपको चेक करना है keyword चुछ करने से पहले मालने जो डिश्टर marketing का अपने सर्च किया online marketing है तो सबसे पहले आपको यहाँ पर competition देखना है average monthly searches देखना है और यहाँ पर देखना है suggested online marketing यहाँ पर competition medium है यह आपका Google AdWords के लिए बहुत best होगा keyword क्योंकि कोशिश कीजिए कि जो भी हो research अगर average monthly searches है वह आपका ज्यादा हो लेकिन जो competition ज्यादा ना क्योंकि competition जितना ज्यादा होता है उतले ही unnecessary click की ज्यादा होती है unnecessary के लिए जितना ज्यादा होगा उतना necessary पैसे जो है आपके account से डिटक्ट होंगे और suggested bid यह होता है कि गूगल के दुवारा average आपको bid का idea दिया होता है कि इतना amount का आपका bid अगर जो करके purchase करना चाहता है यह keyword तो इतना amount bid लगा करके आप कर सकते हैं और यह suggested bid जो है कभी भी fix नहीं होता है कि यह competitors के करता है यह बढ़ता रहता है और कम भी होता रहता है ठीक है तो यह आपका keyword planner है यहां से आप कोई भी अगर जो choose करते है keyword तो directly यहां से आप अपने ad group में add कर सकते हैं कोई भी ad group अगर जो आपने बनाया है तो ad group के बारे में अगर जो directly ट्रिक जेंड ग्रूप आइड लूप है यहां फिक्रो लेट पर जोंगी एक जीड कर चूल लाने कर सकते हैं अप अगर मंगो आइड ग्रूप कर सकते हैं अब आईए आपको मैं so करता हूँ tools planner का कुछ और advanced feature जो features आपको ध्यान देने चाहिए तो यह आपको इसके keyword research के बारे में मैंने बता दिया है keyword research के बारे में और सबसे पहले यह भी बताना चाहूँगा कोई जरूरी नहीं है कि वह adwords के लिए ही आप यहां से keyword उठा सकते हैं अगर जो आप चाहें आपका YouTube channel है या कोई website है और SEO के लिए अगर जो आप यूज करना चाहते हैं SEO के लिए भी आहां से keyword यूज कर सकते हैं SEO के लिए आप आपको यह ध्यान देना चाहिए कि competition जो है competition जीतना हो से कि उतना मतलब low medium हो या low लेकिन average monthly search जो है वह ज्यादा हो ठ ताकि आपका competition कम होगा तो आपका website ऊपर SEO में SEO ranking में आने में search करने पर जादा इसकी संभावना होगी फिर से चलिए आप चलते हैं आपको keyword planner के tools में लेकर के वहां से आपको कुछ features के बारे में मैं बथा देता हूँ अब यहां से अगर कोई भी keywords आप choose करते हैं कोई भी ad group बनाते हैं location wise भी आप choose कर सकते हैं और advanced feature का use कर सकते हैं आप इसमें जा करके आपको फिर से keyword planner के tools पर आके बैठा है माली जी यहां से फिर से आप अगर जो कई भी keyword डालते हैं digital marketing डाला आपने ठीक है तो यहां पर अगर जो आप नीचे आएंगे तो देखेंगे यहां पर targeting location यहां पर location अगर जो आप पूरे इंडिया में चाहते हैं तो यहां पर selective location अगर जो आप यहां पर आड करना चाहते हैं तो add कर देंगे मैं यहां पर india डाल करके आपको save कर देता हूं ठीक है यहां से आपका इंडिया का है इसको जाकर के यहां से आप एड़ कर सकते हैं यहां से जाकर के यहां पे एक किस चीज़ आपको और की वा कि या कश सर्च करें कोई बना रख तो ऊसमें रिव्यूज को या फिर फ्रीवर्ड सब्सक्राइड तो फ्री एक सब्सक्राइब के बाद से आपका सब्सक्राइब का डाल कौणार तो फ्री हुआ यूश्यकशाइड उकर सेंद सब्सक्राइब, वाइसी keywords choose कर सकते हैं और यहां पर save कर सकते हैं ताकि यह word अगर जो कोई भी visitor search करता है आपका keyword दियो keyword के साथ साथ इस पर जो है searches ना देखें और add आपका ना देखें और उस पर unnecessary click ना हो ठीक है अब यहां पर देखिए keyword filter में आप देखिए keyword filter में advanced कुछ option दिया हुआ है आपका यहां पर average monthly search आप खुछ select कर सकते हैं suggested bid भी select कर सकते हैं और add impression share कितना चाहते हैं competition high high चाहते हैं low चाहते हैं medium चाहते हैं यहीं से select कर सकते हैं ठीक है तो यह आपका keyword चाहते हैं सबका यूज किजिए ताकि advanced इस advanced technology का यूज करेंगे जितना ज्यादा उतना ही better आपको result आएगा और keyword research में जितना ज्यादा research करेंगे जितना ज्यादा इतना ज्यादा उतना ज्यादा आपको better response मिलेगा आपकी website पर आपके एडवर्ट पर आपका जो advertisement दे रहे हैं उसके उपर या फिर कोई भी website के SEO ranking पर या फिर YouTube चैनल पर उतना ही better ज्यादा है उतना ही better आपको results होगा तो यह था आपका keyword का key planner tools इसकी regarding अगर जो आपको कोई कोई भी संदे है कोई भी question है कुछ भी अगर जो आपके mind में ऐसा question है तो आप comment करना ना भूलिए comment में अपना question टाइप किजिए मैं आपका question और doubt बिल्कुल clear करूंगा so thank you for watching friend thanks for watching keep watching like share and subscribe the channel press on the bell icon also अगर जो आप bell icon press करते है तो आपको यहां पे जो subscribe कर नीचे button दिया होता है उसी के बगल में घंटा करके गंटा का icon देता है उस पे आप click करेंगे तो जो भी आपका next video आएगा तुरंत आपको इसकी regarding notification आजाएगा subscribe करना ना भूलिए कोई भी doubt हो comment कीजिए आप like कीजिए और जितना हो से कि उतना जादा share कीजिए ताकि इसका फैदा और भी जादा logo logo तक पहुंच पाया और वह भी उठा पाया so thanks for watching keep watching and like share comment and subscribe channel press the bell icon have a nice day